हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, अगर आप सीरियल ghumhaikisikeypyarmain देखते हैं या फिर स्टार प्लस देखते हैं या फिर किसी नए tv serial का इंतजार कर रहे हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपको सारी चीज़ों की अपडेट देने वाला है। क्योंकि यहाँ पर स्टार पर जो है अब एक नए सीरियल की दस्तक होने वाली है और जब भी किसी नए tv serial की दस्तक किसी चैनल पर होती है तो पुराने सीरियल जो चल रहे हैं उनके ऊपर खतरा मंडराने लग जाता है और खासकर उनके जो फैंस होते हैं, उनके जो देखने वाले होते हैं, उनके मन में ढेर सारे सवाल आने शुरू हो जाते हैं कि कहीं हमारा फेवरेट tv serial जो है इस सीरियल के आने से अलविदा ना कह दे। अब दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हम ghumhaikisikeypyarmain के बारे में, क्योंकि यहाँ पर टीआरपी में ताबड़तोड़ टीआरपी बटतोड़ने वाला ये सीरियल बना रहा है अब तक, और अब तक इसने टॉप फाइव की लिस्ट में तो अपना नाम हमेशा ही शामिल रखा है। दूसरी पोजीशन पर भी काफी लंबे टाइम तक रहा और नंबर वन की पोजीशन पर भी एक बार आया था। तो ऐसे में इसकी फैन फॉलोइंग कितनी है इस सीरियल की, यह आप समझ ही सकते हैं। लेकिन दोस्तों बीते दिन चल रहा सम्राट वाला ट्रैक, सम्राट डेड ट्रैक जो है जब से आया है, लोग कह रहे हैं कि सम्राट की मौत के बाद सीरियल देखना हम बंद कर देंगे। अब दोस्तों बंद होने की बात ही कर रहे थे कि सीरियल देखना बंद कर देंगे, उतने में ही एक नए tv serial की अनाउंसमेंट हो जाती है और अचानक से चर्चाएं चलने लग जाती है कि बंद आप देखना क्या करेंगे, सीरियल अपने आप भी बंद हो सकता है। तो ऐसे में इस में कितना सच है कितना झूठ है मैं आपको बताऊंगा सब कुछ, क्योंकि दोस्तों कल से ही ये दो तीन दिन हो गए हैं इस बारे में कि लोग पूछ रहे हैं कि नया tv serial आ रहा है जिसका नाम बताया जा रहा है Anandi Baa Aur Emli, क्या ये सीरियल जो है ghumhaikisikeypyarmain को रिप्लेस करेगा या फिर नहीं करेगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूं यहां पर Anandi Baa Aur Emli सीरियल के बारे में पूरी जानकारी, इसकी Timing और डेट के बारे में बात करेंगे एंड इससे आपको पता भी चल जाएगा कि कौन सा सीरियल ऑफ एयर हो रहा है, क्या ये ghumhaikisikeypyarmain है, क्या ये अनुपमा है, क्या ये कोई और सीरियल है या फिर ये कौन सा सीरियल होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं कि Anandi Baa Aur Emli tv serial जो ये नया टाइटल आया है ये काफी ज्यादा लंबे टाइम से इसकी चर्चा चल रही थी एंड काफी टाइम से ये सीरियल जो है डिले किया जा रहा था, लेकिन फाइनली अब सीरियल के आने की जो उम्मीद है वो लगातार बढ़ने लगी है। हालांकि दोस्तों इससे जुड़ा कोई भी ऑफिशियल प्रोमो वगैरह अभी तक अच्छी तरीके से आउट नहीं किया गया है। हालांकि इसकी चर्चाएं लगातार चल रही है कि ये सीरियल जल्द ही हमें स्टार पर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों सबसे पहले आपको इसकी कहानी के बारे में बताता हूं। तो बताया जा रहा है कि कहानी जो है टाइटल के हिसाब से बिल्कुल अलग होने वाली है, क्योंकि सीरियल का टाइटल Anandi Baa Aur Emli पहले था, लेकिन बताया जा रहा है कि उसके बाद काफी बड़े चेंजेस जो हैं इस सीरियल के अंदर किए गए, क्योंकि सीरियल के मेकर्स को ढेर सारा टाइम मिला अपने सीरियल को उसके बारे में सोचने के लिए, उसके स्पेस को लेकर। तो ऐसे में यहाँ पर टाइटल से जुड़ी कहानी इसकी फिलहाल नजर नहीं आ रही है और कहानी और टाइटल में बहुत बड़ा डिफरेंस फिलहाल नजर आ रहा है। दोस्तों सबसे पहले कहानी की बात करते हैं कि कहानी कुछ ऐसी है कि एक विदेशी लड़की जो है अपने परिवार को ढूंढने के लिए और अपने परिवार के बारे में जानकारी इकट्ठा करने के लिए इंडिया में आने वाली है एंड वहां पर जाकर उसकी मुलाकात जो है ही एक्टर से होने वाली है, जहां पर जाकर एक्टर के परिवार वगैरह से मिलने वाली है एंड अपने अतीत और अपने परिवार के बारे में जानने के लिए अलग अलग कोशिश और संघर्ष करते हुए वो विदेशी लड़की जो है वो नजर आने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पर आप कह सोच रहे होंगे कि विदेशी कलाकार, विदेशी एक्ट्रेस हमें देखने को मिलेगी या फिर कौन मिलेगा, आखिरकार क्या होने वाला है इसमें। तो दोस्तों आप सभी को मैं बता देता हूं कि यहां पर जो लीड एक्ट्रेस का किरदार सीरियल में निभा रही है उनका नाम अब तक बताया जा रहा है jazzy ballerini, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन है लेकिन इंडियन टेलीविज़न में लगातार काम कर रही है एंड इंडियन टेलीविज़न में उन्होंने काफ़ी अब तक काम किया है एंड कई सारी मूवीज़ में भी वो नज़र आई हैं, यानी कि काफ़ी हद तक इन्होंने अब तक इंडियन टेलीविज़न में और मूवीज़ में जो है अपना नाम इन्होंने शामिल किया है, लेकिन tv serial में एज ए लीड शायद ये हमें पहली बार ही अभी देखने को मिलने वाली है। दोस्तों लीड एक्टर के तौर पर बात करते हैं तो इनकी इंडियन टेलीविज़न में काफ़ी अच्छी फैन फॉलोइंग है, शायद आप भी इन्हें जानते होंगे और आपने भी इनका कोई ना कोई tv serial जरूर देखा होगा। दोस्तों नाम होता है लीड एक्टर के तौर पर यहाँ पर शामिल मिश्कत वर्मा का, जो कि आपको काफ़ी सारे tv serial में अब तक नजर आ चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर जैजी और मिश्कत जो है दोनों लीड एक्टर और एक्ट्रेस का किरदार सीरियल में आपको निभाते हुए नजर आएंगे। दोनों की तस्वीर आप स्क्रीन पर देख चुके हैं एंड आपने जैजी की जो तस्वीर देखी होगी उसके बाद आपको कहानी का भी कुछ अनुमान लग गया होगा। हालांकि दोस्तों बताया जा रहा है कि सीरियल का जो अब तक टाइटल है Anandi Baa Aur Emli जो है इसमें थोड़ा चेंज अभी फिलहाल किया जा सकता है। इस टाइटल को अभी तक पूरी तरीके से सही नहीं माना जा रहा और बताया जा रहा है कि पहले जो स्टोरी लाइन सीरियल के मेकर्स ने तय की थी उसके अनुसार ये नाम रखा गया था, लेकिन उसके बाद स्टोरी में चेंजेस हुए, star cast में चेंजेस हुए एंड इसका नाम में भी कुछ चेंज आ सकता है। और अगर यही नाम रहता है Anandi Baa Aur Emli तो देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा कि किस तरीके से यहाँ पर इसे विदेशी एक लड़की से जो कि इंडिया में आकर अपनी फैमिली को ढूंढना चाहती है, उसके अतीत को जानना चाहती है, उससे कैसे कनेक्ट करते हैं। अब दोस्तों ये तो स्टोरी की बात जो कि बहुत ही यूनिक और बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रही है फिलहाल सुनने में, लेकिन आखिरकार ये किसकी जगह आएगा ये डिपेंड करता है, क्योंकि अगर किसी नए tv serial को इंटरेस्टिंग नया tv serial आता है तो इसका मतलब ये तो नहीं कि पुराने इंटरेस्टिंग और फेवरेट tv serial को हटा दिया जाए और उन्हें भूलकर नए tv serial देखना शुरू कर दे हम लोग। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे ज्यादा लोग सवाल जो पूछ रहे थे, जो कि मुझसे सबसे ज्यादा पूछा गया, बाकी की बात नहीं कर रहा हूं, वो मुझसे यही पूछा गया क्या ghum hai kisikeypyarmain की जगह ये tv serial आएगा। लोग बोल रहे थे कि अगर ऐसा हुआ तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, जहां पर एक तरफ लोगों को गुस्सा है कि सम्राट चले गया, सीरियल नहीं देखेंगे, और दूसरी ही तरफ जहां पर यह अपडेट आ रही है कि ghum hai kisikeypyarmain बंद भी हो सकता है, तो यहां पर लोगों के दिल पर भारी चोट पड़ गई एंड लोग बोल रहे हैं कि बंद नहीं होना चाहिए, सम्राट जाएगा तो देख लेंगे यार, ऐसी क्या बात है। तो ऐसे में दोस्तों आप सभी को मैं बता देता हूं कि यहां पर ghum hai kisikeypyarmain के लिए अभी तक ऐसी कोई बात नहीं आ रही कि Anandi Baa Aur Emli नाम का tv serial जो है इसको रिप्लेस करेगा। हालांकि इस सीरियल की जो Timing बताई जा रही है वो साढ़े छह बजे की Timing बताई जा रही है, वो भी 24 जून से लगभग इस tv serial की डेट अभी आ रही है। हालांकि एकदम ऑफिशियली तौर पर तो इसे आउट नहीं किया गया है, जो कि क्योंकि जब तक प्रोमो वगैरह आउट नहीं हो जाता तब तक फिक्स कह पाना तो थोड़ा मुश्किल है। लेकिन दोस्तों 24 जून अभी बहुत ज़्यादा दूर है और सीरियल ये झुकी झुकी सी नज़र जो है वो इससे रिप्लेस हो सकता है और Anandi Baa Aur Emli जो है आपको ये झुकी झुकी सीरियल के नजर जो है ये झुकी झुकी सी नजर सीरियल के जगह पर आपको नजर आ सकता है। तो ऐसे में दोस्तों I think आपको ये जानकर तो खुशी होगी, गम ghum hai kisikeypyarmain के जो भी फैन है उनको तो खुशी हुई होगी कि हाँ हमारा ghumhaikisikeypyarmain फिलहाल कहीं नहीं जा रहा है। हालांकि दोस्तों जो ये जो झुकी झुकी नजर सीरियल देखने वाले सभी फैंस हैं उनके लिए काफ़ी बड़ा शॉकिंग ये चीज़ हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर ये सीरियल तो अभी शुरू ही नहीं हुआ था अच्छी तरीके से कि ऑफ एयर होने की बात शुरू हो गई है। अब दोस्तों रीज़न तो काफ़ी सारे हैं। मैं जब भी हमेशा कोई भी नया tv serial आता है साढ़े छः बजे की Timing पर, साढ़े पाँच की Timing पर, सात की Timing पर, मैं हमेशा कहता हूं कि सीरियल की टीआरपी वगैरह जो है बहुत डाउन चल जाती है, क्योंकि दोस्तों असल में ऐसा माना जाता है, चाहे वह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म क्यों ना हो, टेलीविज़न प्लेटफॉर्म क्यों ना हो और ओटीटी भी क्यों ना हो, ऐसा माना जाता है कि चार बजे से लेकर साढ़े छः बजे तक का जो Timing होता है वो वर्किंग Timing होता है, जहां पर खासकर tv serial के लिए कहा जाता है कि ज़्यादातर सीरियल को देखने वाले जो हैं घर की महिलाएं होती है और घर पे काफ़ी सारे लोग होते हैं जो देखते हैं, और चार से साढ़े छः बजे का Timing जो होता है ये सभी लोगों के काम करने का वक्त होता है एंड इसी कारण से सीरियल से लोग कनेक्ट नहीं कर पाते हैं एंड सीरियल की टीआरपी डाउन जाते हैं और टीआरपी डाउन जाते हैं तो स्पॉन्सर से लेकर एडवर्टीजमेंट से लेकर सब अपने हाथ पीछे खींचने लग जाते हैं एंड एक ऐसी नौबत आ जाती है कि सीरियल को बंद करना पड़ जाता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जब तक फाइनेंशियली प्रॉफिट नहीं हो रहा तो केवल और केवल लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए तो कोई सीरियल नहीं चल सकता है। ये बात आपको भी मालूम है कि प्रॉफिट भी सभी को देखना होता है। तो ऐसे में दोस्तों I think आपको अपडेट पसंद आई होगी, नए tv serial की स्टोरी पता चल गई होगी, Timing वगैरह के बारे में पता चल गया होगा, कौन सा सीरियल ऑफ एयर हो रहा है ये भी पता चल गया होगा। तो इससे भला ज्यादा क्या जानना चाहेंगे आप। अगर और भी कोई सवाल बचता है तो डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर मेरे साथ शेयर कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर आपको वीडियो बना के भेज दूंगा, अपलोड कर दूंगा, नहीं तो मैसेज में ही आपको रिप्लाई कर दूंगा। आपको लिंक जो है इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके फेवरेट tv serial से जुड़ी अपडेट लगातार आपको पहुंचाता रहता हूं। दोस्तों मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।